गुरुदेव और माँ गायत्री के चरणों में कोटि कोटि नमन करते हुए, गुरुदेव को साक्षी मानते हुए आज हम जानेंगे उपनिषदों की दिव्य प्रेरणाएं। उपनिषद साहित्य देव संस्कृति की हमारे धर्म की अमूल्य धरोहर है। ये जहाँ वैदिक चिंतन का चरमोत्कर्ष है, वहीं भारतीय दर्शन की अन्य विचारधाराओं का आदि स्रोत भी है। महातपस्वी ऋषियों की चिंतन चेतना इनसे निर्झरित हुई है। मानव मात्र के लिए इनका संदेश एवं महत्व सार्वभौमिक है तथा इनसे एक ओर हमें जहाँ आध्यात्मिक ज्ञान मिलता है, वहीं उसके जीवन पथ को आलोकित करने वाला दीप स्तंभ भी है। इस तरह आध्यात्मिक मानसरोवर रूपी उपनिषद से बहने वाली ज्ञान की सरिताएं मानव मात्र के लौकिक अभ्युदय एवं आध्यात्मिक कल्याण के लिए प्रवाहमान होती हैं। इस आधार पर आज के मानव के लिए उपनिषदों की गरिमा को भली भांति समझा जा सकता है। उपनिषदों के अनुसार मनुष्य जन्म दुर्लभ है और जो लोग इसे प्राप्त करते हैं वे धन्य हैं, क्योंकि एक तो ये जन्म लाखों योनियों को पार करने के बाद मिलता है और इन समस्त योनियों में केवल मनुष्य ही ब्रह्म ज्ञान का अधिकारी है, सिर्फ वही ईश्वर को प्राप्त कर सकता है। मनुष्य की सर्वश्रेष्ठता का आधार उपनिषद उसके स्वतंत्र चिंतन, विवेकशीलता और सृजनशीलता की अद्भुत क्षमताओं को मानता है। उसके अनुसार मानवेतर योनियां मात्र भोग योनियां हैं, यानी मानव के अलावा जितनी भी योनियां हैं वो जन्म लो, भोगो और मरो, यही उनकी नियति है। किंतु मनुष्य योनि भोग योनियां तो हैं ही, कर्म योनि भी है। अतः मनुर्भवा का आदेश देकर उसे मनुष्य बनने के लिए सचेत करता है, क्योंकि मनुष्य जन्म तो सहज है, किंतु मनुष्यता उसे कठिन एवं सचेतन प्रयत्न द्वारा ही प्राप्त करनी होती है। इसीलिए मानव देह को देवपुरी और ब्रह्मपुरी की नाम देकर स्तुति गान किया गया है, क्योंकि समूचा देवत्व एवं दिव्यत्व इसी मानवीय देह में बसता है। बस आवश्यकता है इसके प्रति सजग होने की एवं इस जन्म सिद्ध अधिकार को प्राप्त करने में चेष्टारत होने की, उसकी चेष्टा करने की। उपनिषदकार मानव शरीर की तुलना एक रथ से करते हुए कहते हैं कि आत्मा ही इस शरीर रूपी रथ का स्वामी है, इंद्रियां इसके अश्व हैं, घोड़े हैं, मन लगाम है और बुद्धि सारथी है। रथ के दो पहिए भौतिक एवं आध्यात्मिक उन्नति के प्रतीक हैं।
आवश्यकता अपने आत्मस्वरूप के प्रति सजग होने की है, तभी हम बुद्धि रूपी सारथी को सही निर्देश देते हुए मन रूपी लगाम द्वारा इंद्रिय रूपी अश्वों को सही दिशा में बढ़ा पाएंगे और समग्र प्रगति का पथ प्रशस्त हो पाएगा। यदि हमारी आत्मा मूर्छित है यानी बेहोश है तो इंद्रियों का स्वच्छंद विचरण, मन की दिशाहीनता और बुद्धि का भ्रम ही नियति बन जाएगी, क्योंकि मन व इंद्रियां स्वभाव से ही बहिर्मुखी हैं, यानी बाहर की ओर भागती हैं। बाहर के सुख सुविधाओं को देखकर उनका मन ललचाता है, इन्हें सुख भोग ही रुचता है और फिर तृष्णा वासना का कोई अंत नहीं, कितना भी भोग लो कभी मन तृप्त नहीं होता। इंद्रिय एवं भौतिक सुखों की दलदल में डूबा हुआ आज का मनुष्य इसी का उदाहरण है। ये बेहोश आत्मा की परिणति है। इंद्रियों एवं विषयों के संयोग से उत्पन्न भोग जीवन का अविच्छिन्न अंग है, किंतु इंद्रियों का दास बन जाना हर दृष्टि से अकल्याणकारी है और अंततः विनाशकारी ही सिद्ध होता है। इसलिए भोगों में डूबी भटकी मानवता के लिए उपनिषदों का संदेश है कि त्यागपूर्ण भोग करो, अर्थात मनुष्य इंद्रियों का उपयोग स्वामी की तरह करे, ना कि उनका दास बनकर, उनका गुलाम बनकर। मनुष्य मन प्रधान प्राणी है, अतः जीवन की गुणवत्ता मन द्वारा निर्धारित होती है। इस तथ्य के मर्मज्ञ उपनिषदीय ऋषि अन्न की शुद्धि पर बल देते हैं। उनके अनुसार अन्न के सूक्ष्मतम अंश से मन बनता है, अतः आहार की शुद्धि से मन की शुद्धि होती है और अंतःकरण के पवित्र होने से स्मृति दृढ़ हो जाती है और इसी के अनुरूप जीवन के हर क्षेत्र की गुणवत्ता सुनिश्चित होती है तथा जीवन के परम लक्ष्य की मंजिल समीप होती जाती है। ऋषि मन की प्रकृति से भली भांति परिचित हैं, अतः वह कहता है कि मन वायु की भांति चंचल और दुर्हीन है। जैसे वायु को बांधना कठिन है, वैसे ही मन को नियंत्रित करना भी बहुत कठिन है, परंतु अभ्यास एवं वैराग्य द्वारा इसे वश में किया जा सकता है। बुद्धि रूपी सारथी द्वारा मन रूपी लगाम से इंद्रिय रूपी अश्वों को, घोड़ों को नियंत्रित करना चाहिए और जीवन में सफलता के लिए हमें सनसनाते तीर की भांति लक्ष्य का भेदन करना चाहिए। जिस भी कार्य को करें उसे पूरा मन लगाकर तल्लीन होकर करना चाहिए। आधे अधूरे मन से किया गया काम हमें असफलता की ओर धकेलता है और उसका जो रिजल्ट होता है वो है निराशा, क्षोभ, कुंठा, आवेश आदि हमारे हाथ में लगते हैं। हमें विक्षिप्तता की ओर, डिप्रेशन की ओर ढकेल देते हैं। अतः हमको जीवन को उत्कृष्ट बनाने के लिए मनोनिग्रह एवं एकाग्रता पर हमारे ऋषि बल देते हैं। साथ ही इसका सरलतम उपाय ओमकार का जप बतलाते हैं, क्योंकि ये स्वयं ब्रह्म का नाम है तथा अनहद नाद के रूप में हमारे अंदर ही गूंजता रहता है। तैत्तिरीय उपनिषद में कहा गया है कि किसी भी कार्य को ओमकार पूर्वक प्रारंभ करने से सफलता अवश्य प्राप्त होती है। उपनिषदों में स्वाध्याय को, यानी हमारे जो दिव्य ग्रंथ हैं उनको पढ़ने का जीवनोत्कर्ष का एक अनिवार्य अंग जरूरी बताया गया है। स्वाध्याय मा प्रमदः कहकर इसमें प्रमाद को वर्जनीय माना गया है, यानी आलस नहीं करना चाहिए स्वाध्याय करने में, क्योंकि सांसारिक माया एवं मन की प्रकृति दोनों मिलकर जीवात्मा को अपने लक्ष्य के प्रति हमेशा भ्रमित ही रखती हैं। सदग्रंथ पढ़ने से, महापुरुषों द्वारा रचित साहित्य को पढ़ने से, उनके अध्ययन करने से हमारी जो आत्ममूर्छना टूटती है, बेहोशी से हम जाग जाते हैं और जीवन के अंधेरे कोनों में प्रकाश पड़ता है और अभ्युदय का मार्ग प्रकाशित होता है। इसलिए हमको स्वाध्याय को अपने जीवन का अभिन्न अंग बनाने का आदेश दिया गया है। उपनिषदों में सत्य को सबसे बड़ा धर्म एवं तप बताया गया है और सत्येन जायते नानृतम, अर्थात सत्य की ही जीत होती है। सत्य का ही हमको सहारा लेना चाहिए और इससे सत्य के अवलंबन से, उसका सहारा लेने से मनुष्य नरक की अग्नि की तपन से भी सुरक्षित पार हो जाता है और मुक्ति की ओर बढ़ता जाता है। जो भी असत्य का सहारा लेता है वो नष्ट हो जाता है। जीवन में भौतिकता एवं आध्यात्मिकता का समन्वय उपनिषदों की अद्वितीय विशेषता है, यानी आप जीवन में भौतिक सुख, ऐश्वर्य, समृद्धि और पारलौकिक सुख में और आध्यात्मिकता में कोई विरोध नहीं है। विदेह राज जनक राजा थे तो साथ ही तत्व जिज्ञासु भी थे वो। महर्षि याज्ञवल्क्य ब्रह्मनिष्ठ तो थे, गोकामी भी थे, किंतु उनकी कामना धर्म द्वारा मर्यादित थी। लालच मत करो ऋषियों का स्पष्ट आदेश था, क्योंकि वे जानते थे कि कितने भी धन से मनुष्य की तृप्ति नहीं हो सकती। धन से भरी संपूर्ण पृथ्वी भी मनुष्य को शाश्वत ब्रह्मानंद की प्राप्ति नहीं करवा सकती। अतः मनुष्य जीवन में दोनों का ही समन्वय ही अपेक्षित है, यानी दोनों का, भौतिक सुखों का और अध्यात्म का समन्वय होना चाहिए, दोनों को बैलेंस करके चलना चाहिए। एकांतिक सुख और एकांतिक आध्यात्मिकता में डूबे रहना दोनों ही मनुष्य के लिए आत्मघाती है, यानी कि सिर्फ भौतिक सुखों में, संपन्नता में हम डूबे रहें और अध्यात्म से दूर हो जाएं, और अध्यात्म ही अध्यात्म में डूबे रहें और परिवार से, संसार से दूर हो जाएं। ये दोनों ही परिस्थितियाँ बहुत कठिन हैं, इसलिए हमको इन दोनों को बैलेंस करके चलना चाहिए। उपनिषदों में भौतिक प्रगति का आदर्श स्पष्ट है। जब वह कर्म करते हुए सौ वर्ष तक जीने का सुझाव इसलिए देता है, किंतु साथ ही कर्म का हेतु भी स्पष्ट करता है, जो आत्मकेंद्रित स्वार्थपरक, यानी ऐसा काम जो खुद के स्वार्थ के लिए किया गया हो, भोग की दृष्टि से किया गया हो, ऐसे कर्मों से बचना चाहिए। मनुष्य को कर्म करने में जब वह कर्म करे तो अपने में सबको और सब में अपने आप को देखना चाहिए, तब जीवन में शोक और मोह नष्ट हो जाता है। ब्रह्मानंद का सागर हिलोरे मारने लगता है। किसी ने ठीक ही कहा है कि नाव में जल भर जाए और घर में आवश्यकता से अधिक धन आ जाए तो दोनों हाथों से जल और धन को उलीच कर फेंकना चाहिए, यानी दान देना चाहिए, अन्यथा नाव में पानी भर जाएगा और वह डूब जाएगी। घर में धन यदि अत्यधिक हो जाएगा उसका संग्रह, तो वह हमारे लिए ही विनाशकारी सिद्ध होगा। अतः हमें दान हर दृष्टि से श्रेयकर होता है। जो भी कम अधिक हो मिल बांट कर खाना चाहिए, क्योंकि अकेला खाने वाला पाप ही को खाता है। अतः आत्मभाव के विस्तार के लिए, अपने पराय का भेद मिटाने के लिए, परस्पर करुणा मैत्री की स्थापना के लिए दान का महत्व सर्वोपरि बताया गया है। ऋषियों ने मीठी वाणी एवं प्रिय वाणी का प्रतिपादन किया किया है। कठोर, रूखे, तीखे व्यंग वाणों का प्रयोग कभी ना करें, क्योंकि इनसे ईर्ष्या, द्वेष, बैर की भावना उत्पन्न होती है। जिह्वा मधुमती होनी चाहिए, क्योंकि मीठी वाणी से शत्रु भी मित्र और पराये भी अपने हो जाते हैं। साथ ही ऋषि मानव और शरीर को बलिष्ठ एवं निरोग रखने पर बल देते हैं, क्योंकि मानव शरीर ही धर्म करने का पहला आधार है। जीवन में लौकिक सुख एवं पारलौकिक आनंद के आदर्श समन्वय का प्रतिपादन करते हुए ऋषि कहते हैं कि इस परिवर्तनशील जगत में भौतिक एवं सांसारिक सुखों को भोगते हुए, आनंदित होते हुए भी मनुष्य को सदैव ये प्रयत्न करना चाहिए कि वह अमृत के दिव्य गुणों को धारण करे। इस हेतु रोज सोने से पहले दिन भर के किए हुए कर्मों को याद करके उन्हें सुधारने की चेष्टा करनी चाहिए। परम परमेश्वर को प्रतिदिन प्रतिक्षण याद करके कुटिल एवं पाप मार्ग से स्वयं को अलग रखना चाहिए और सुपथ पर चलना चाहिए, जिससे कि अंधकार से प्रकाश की ओर का, तमसो मा ज्योतिर्गमय का, मृत्यु से अमरता की ओर का जीवन आदर्श जीवंत हो सके। तो ये है हमारे उपनिषदों के शिक्षाएं। तो अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Mantra siddhi.